ए बेटा, तू हमको डरा रहा है? हम बड़ी हैं तुमसे, तुम्हारी मौसी की उम्र की हैं।
बस यही बोल बोल के तो पका रही है bigg boss की सारी महिलाएं अभी तक। प्यार, दोस्ती, जी हुजूरी, चापलूसी, सेफ खेलना और परवरिश।
हो गया हो गया, अभी ये सब बोलने की जरूरत नहीं है।
एग्जैक्टली, क्योंकि पिछले एक हफ्ते में तो पूरे bigg boss के घर का सिस्टम हिल गया है और एलविश के फेवरेट कंटेस्टेंट का भी। Guess who? जी हाँ, वही बातें घुमाने वाला इंसान जिसका
avinash सचदेव नाम है, पर मुझे लगता है कि वो सबसे ज्यादा झूठ इस घर में बोलता है।
बट I am glad कि कम से कम तीस दिन बाद ही सही लोगों को कुछ रियलाइजेशंस तो हो रही हैं। लाइक जैड को रियलाइज हुआ कि जिया बीस नहीं तीस साल की है और avinash को रियलाइज हुआ कि
तो भैया हम क्या करने आए हैं इधर?
यही तो
आलू छीलने आए होंगे मैं।
ऑनेस्टली भैया तुम तो आलू छीलते हुए भी नहीं दिखते हमको। खैर मैं तो पिछले दो वीडियो से देखो बोल ही रहा हूँ कि मुझे avinash नहीं पसंद, एंड I am glad के जो चीजें हम लोग बोलना चाहते थे फाइनली एलविश ने जाके बोल ही दी।
हाँ तो अगर दम है ना तो मेरे मुंह पे बोल, उधर देखे कह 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 कह।
मुंह पे ही कहूंगा।
funny how कह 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 is exactly जो मुझे सुनाई देता है जब avinash और फलक बात करते हैं।
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
और मैं नहीं कह रहा मेरी बात मानो, तुम खुद सुन लो।
तुम में क्या हिम्मत है बदतमीजी करने के अलावा?
और कितनी वियर्ड बात है ना कि मुंह से जहर उगलते टाइम दीदी जी की जुबान नहीं जलती, लेकिन चाय पीते पीते जल गई।
तक ऐसा हंड्रेड परसेंट।
और यार एक तो तुम वैसे ही हर टाइम अपने सीरियल्स वाली डायलॉग डिलीवरी करते रहते हो।
क्यों नहीं लड़ी आके? लड़ना चाहिए था ना, जब avinash से जाके लड़ ली तो मुझसे क्यों नहीं लड़ी आके?
थक गई थी मैं।
लेकिन अगर सामने से कोई इतना सा मजाक भी कर ले तो तुम उस बात पे किलस जाते हो।
बकवास, ये चप्पल फेंक के मारूंगी वहीं फ्लाई करती हुई जाएगी।
बताओ कोई फॉरेनर हमारे देश में मेहमान आया हुआ है और उसे ऐसे बोल रही है, हैशटैग परवरिश, हैशटैग मर्यादा, हैशटैग तमीज, हैशटैग टॉक्सिक फेमिनिटी, हैशटैग दफा करो दोनों को शो से, हैशटैग सिस्टम। Bigg boss वाली दीदियां जब एलविश या abhishek कुछ बोले, bigg boss वाली दीदियां जब फ्लो फ्लो में वो खुद कुछ उल्टा बोल जाए। तो bigg boss O T T two वैसे तो ऑलमोस्ट आधा कंप्लीट हो चुका है, लेकिन ब्रो ये लोग अभी भी वही पहले हफ्ते की बातों को रिपीट पे बोले जा रहे हैं।
अगर मैं कहूँ आपके माँ बाप ने आपको ऐसे बिहेव करना सिखाया तो बड़ा हर्ट होगा।
और अगर आपको भी एक बार टुनटुन मौसी और बोल दिया abhishek ने तो आपको भी बहुत बुरा लगेगा और आप अपना सारा सामान पैक करके गेट पे बैठ जाओगे। वो अलग बात है कि सबको पता है कि दीदी जी के बस का नहीं है शो छोड़ के जाना। मैक्स टू मैक्स ये चार रोटी बनाने से मना कर देगी या एज यूजुअल मुंह फाड़ फाड़ के चीखने लगेगी।
तेरे मुंह से क्या निकला वो बता।
तारा मुंह से क्या निकला पाला वो बता।
मैंने बिच नहीं बोला।
मैंने बिच नहीं बोला। मतलब पहली बार बेचारी सच बोल रही थी कि उसने गाली नहीं दी है, लेकिन ट्रैक रिकॉर्ड ऐसा है मैडम का कि कोई मानने को तैयार नहीं है। It's like किसी दिन जैड बोल दे कि मैंने आज किसी को पप्पी नहीं की, ऑफ कोर्स कोई नहीं मानेगा ना। वैसे बेबी का ये मेंटल ट्रॉमा से बेबी मोमा की जर्नी बड़ी जल्दी तय कर ली आपने। हैशटैग परवरिश, हैशटैग दोगलापन, हैशटैग सिस्टम।
Oh, I can't believe this.
साला इतना परवरिश परवरिश कर दिया इन लोगों ने कि फाइनली big boss वालों ने परवरिश शो की आशिका भाटिया को ही भेज दिया अंदर।
ला अपना मोबाइल दे।
क्यों माँ?
फोन दे अपना।
बेचारे टिकटॉकर्स हमेशा से डांट ही खाते आ रहे हैं, मतलब वहां श्वेता आंटी डांट रही हैं और यहाँ कृष्णा अंकल ताने मार रहे हैं।
आशिका, ये देखा आपने?
नहीं, मैंने मैं इधर थी।
इसे कहते हैं रिएक्ट करना, जैसे कि मैंने किया है।
वो सब तो ठीक है, लेकिन ये क्या करेज the cowardly dog के विलन्स जैसी स्माइल है। लेकिन यार कॉन्फिडेंस हो तो बेबी का हाँ जैसा ही हो, क्योंकि कोई इंसान इतना गलत होते हुए भी अपनी नजरों में इतना सही कैसे हो सकता है। ऑल्सो ये बंदी इतनी पॉजिटिव है ना लाइफ में कि कोई हद नहीं। मतलब सलमान खान ने सरकास्टिकली ऐसे ही बोल दिया कि अगर तुम इतनी गुणी हो, इतनी ज्ञानी हो, तो उसको यूज करो ना बेटर इंसान बनने के लिए। And this is how she took it.
मुझे क्या बोला, तुम इतनी गुणी हो, इतनी ज्ञानी हो।
हाँ?
<laughs> मुझे
अब तो मुझे लग रहा है इसी की वजह से big boss छोड़ दिया सलमान खान ने।
तालियां बजाते हैं हम सब।
तालियां तो वैसे होनी चाहिए बेबिका के लिए, क्योंकि देखो टास्क इससे होते नहीं, अपने काम ही घर के करती नहीं, पूरे दिन बैठ के बस ये दूसरों पे ब्लेम ही तो डालती है।
ये घर में एग्जिस्ट नहीं करता पता है मेरे लिए।
हाँ, तभी तो आप उसी के पीछे लगी पड़ी हो पहले हफ्ते से।
तूने अपनी जबान देखी है? डे वन से देख रही हूँ तेरी जबान।
See this is what I am saying, ये सारे कांड खुद करके सब गंद खुद बक के दूसरे पे ब्लेम डाल देती है यार।
किचन में नेगेटिविटी नहीं,
किचन में इतनी बड़ी नेगेटिविटी खड़ी तो है।
लीव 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 ये लीव।
मुझे तो लगता है जिस दिन ये शो से एलिमिनेट भी होगी ना, उस दिन बाहर आके सलमान भाई पे भी ऐसे ही ब्लेम डाल रही होगी। मे बी that's why इससे सब डरते हैं। लाइक आशिका की तो हिम्मत नहीं हो रही कि जोर से पीठ पीछे बैठ के भी बुराई कर ले बेबिका की। और मे बी ये टिकटॉकर्स के साथ होता है कि लिप सिंकिंग करने की इतनी आदत पड़ जाती है कि अपनी असली आवाज निकलती ही नहीं है।
यार मैं इसलिए बोलती हूँ क्योंकि बेबिका बहुत बकवास करती है, वो करती है।
हाँ।
तीन साल हो गए टिकटॉक तुझे गए हुए, लेकिन बेचारा जब से बैन क्या हुआ टिकटॉकर्स का कॉन्फिडेंस ही खत्म हो गया। ऑल्दो वो अलग बात है कि बेबिका से तो और भी कई लोग डरते हैं।
जैसे कह रहे कि मैं जे का और abhishek का खाना नहीं बनाऊंगा।
मैं उसमें नहीं घुसना चाहती हूँ अभी,
क्योंकि देखिए बेबिका से थोड़ी मेरी भी फटती है। तो बस फिर ठीक है ना पूजा जी, अगला नॉमिनेशन फलक और avinash के बाद आप बेबिका को ही कर दो, क्योंकि वैसे भी आप कहाँ ढंग के रीजंस देते हो किसी को नॉमिनेट करने के।
मैं अपनी दोस्ती को टेस्ट करना चाहती हूँ उनके साथ में।
अरे सीधे बोलिए ना पूजा जी कि वीकेंड का वाड़ पे वीकेंड का झाड़ खाने के बाद फलक पागल हो गई है और इसीलिए अब आप चाहते हो कि वो कट ले।
जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे।
फलक पलक मतलब आधा सीजन निकल गया, फलक और पलक में अभी तक कंफ्यूजन हो रही है। वैसे I honestly wish के we could replace Falak with Palak. Comment below if you feel the same. Also don't forget to subscribe. और हाँ, मैंने अपने Second channel shivam thinks पे ना मतलब दुनिया का सबसे यूजलेस लाइफ हैक्स वीडियो डाला है, so you can also check that out, the link is in the description. मतलब यूजलेस है लेकिन देखने में it's pretty fun to watch, so please check that out. Palak after getting nominated every week by her own friends be like,
मैं गधी हूँ।
वैसे भी यार ये फलक और avinash आखिर कर क्या रहे हैं वॉक करने के अलावा, जो ये आधा शो निकाल गए हैं।
आओ यार गाइस, कैसे अकेले अकेले घूम रहे हो?
वॉक कर रहे हैं।
अच्छा ओके, कभी गैस ना बने, ये भी ठीक है।
वैसे एक चीज सही लगती है मुझे इस एक्टर्स वाले ग्रुप की कि ये लोग ना ज्यादा टेंशन नहीं लेते नॉमिनेशंस की, तभी आपस में एक दूसरे को नॉमिनेट करते रहते हैं। अभी फलक के पीछे पड़े हैं, शुरू में जिया के पीछे पड़े थे, बीच में साइरस के पीछे पड़े थे। Although let's be honest, Cyrus खुद भी अपने ही पीछे पड़े थे। Cyrus Broacha's journey in Bigg Boss be like. अरे सोने दो यार, नहीं तो निकाल दो मेरे को शो से।
हो गया हो गया, अभी ये सब बोलने की जरूरत नहीं है।
वैसे अंडों पे तो क्या जबरदस्ती का सीन बनाया पूजा जी ने, मतलब साइरस को नॉमिनेट करो वो चलेगा, लेकिन abhishek ने अगर साइरस के अंडों की बात कर ली, that sound so wrong, Cyrus के हिस्से के अंडों की बात कर ली तो that's a huge issue. लेकिन I know as Elvish said, Pooja ताई कभी गलत नहीं होती।
ये कभी गलत नहीं होती है। ये ये मेरी ताई जी है, ये कभी गलत नहीं।
हाँ, मैं वही वही नहीं नहीं, मेरी बात तो सुन लीजिए।
अब मत बोलना इनको गलत एक बार भी।
अच्छा ठीक है, मेरा
See don't जज मी, बट सच में इस हफ्ते तो मुझे पूजा जी अच्छी लगी क्योंकि जिया की क्या वाट लगाई है उन्होंने।
It's a lapse on your part, ये आपको मानना पड़ेगा।
Okay ma'am sorry. बेचारी कुछ खास बोल भी नहीं पाई सामने से, लेकिन I am pretty sure अंदर ही अंदर ऐसे चीखें निकल रही होंगी उसकी। जब बेबी का बोलना स्टार्ट करती है, जब फलक और avinash फेक रोमांस करने की कोशिश करते हैं, जब सलमान खान की जगह कृष्णा जी एपिसोड होस्ट करने लगते हैं, जब पूजा जी लेक्चर्स देना स्टार्ट करती हैं, जब फॉर सम रीजन वीकेंड का वार एपिसोड पे टेरेंस लुइस गाना गाना चालू कर देते हैं। लिटरली सलमान भाई भी हंस रहे थे कि चलो शुक्र है कोई तो है जो मेरे से भी बुरा गाता है, even after auto tune. Although Terence Lewis का वो बेसुरा अल्ट्रा प्रो मैक्स गाना was still better than whatever the hell Krishna did.
Pooja ji मैं जोक मारने की कोशिश कर रहा था, आपने तो जोक ही मार दिया
और आपने हमारा एपिसोड देखने का मन मार दिया। सही ही बोला था manisha ने कि इन भाई साहब को सब हल्के में लेंगे, और तभी शायद भाई साहब ऑफेंड भी हो गए।
manisha मेरी बिचिंग कर रही थी यार।
नहीं नहीं
हाँ हाँ।
देखो I don't blame Manisha क्योंकि वो ये पहले ही बोल चुकी है।
मेरी इतनी जुआन खुलती कि मेरा जुआन के सामने इधर लोग का पैंट खुलने हो।
I seriously wish के काश manisha कृष्णा को भी वैसे ही पीट सकती जैसे वो abhishek को पीटती है, टू मेक हिम रियलाइज कि अगली बार से लोगों के वीकेंड के चार घंटे बर्बाद ना करे।
अगर तू हंसा, तू तू हंसा ले ले ले।
तेरी तेरी ऐसी की तैसी।
वैसे टाइम बर्बाद करने से याद आया, let's not waste more time और सीधा चलते हैं अपने एंड वाले मैंडेटरी पूजा भट्ट सेगमेंट पे। म्यूजिक।
हर बार हर बार मेरी ही एक्टिंग करनी है, मतलब नहीं बेबिका की कर लो, manisha की कर लो, लेकिन नहीं, बस लोगों को मेरी एक्टिंग पसंद आ रही है तो मेरी ही करते जाएंगे। Why am I roasting myself? हर बार मैं नहीं आऊंगी वीडियो एंड करने के लिए। आफ्टर ऑल मैं महेश भट्ट की बेटी हूँ।
महेश दल्ले।
मैं चाहती हूँ आप पंछी बन के उड़े, मैं आपको पिंजरे में नहीं बंद करना चाहती हूँ। manisha, मैं तुम्हारे फेवरेट वर्ड यानी पिछवाड़े पे थप्पड़ मारूंगी। जी हाँ, या तो आप रेज दिखाइए या तीन साल की बच्ची की तरह बोलती रहिए। You don't frighten me, Gia, and you don't impress me either. Shut the F up. देखिए, मैं बहुत तमीज से बात कर रही हूँ आपसे। You better watch your words with me. लोग जो हैं टैलेंट नहीं देखते हैं, अच्छा दिल देखते हैं। देखिए, टास्क वास्क तो होता रहेगा, लेकिन मैं खुद को रैंक नहीं करूंगी।
पूजा, bigg boss आपको बताना चाहते हैं कि ये प्रक्रिया।
Oh, shut up, Bigg Boss.
Pooja, what is this behaviour?
Double standards, my baby girl. मैं सिर्फ शब्द नहीं सुनती हूँ, मैं अनसुनी भी सुनती हूँ। हम अपने दर्द की शिद्दत को कम नहीं करते, जरा सी बात पे आंखों को नम नहीं करते, बने बनाए रस्तों पर। और नहीं याद यार डायलॉग, व्हाटएवर, डजंट मैटर। मैं महेश भट्ट की बेटी हूँ। Pick it up if it bothers you. देखिए आजकल के यूट्यूबर्स का हाल, एंड स्क्रीन रिकॉर्ड करना भूल गए हैं, पसीने देख लीजिए। फिर कहते हैं सब्सक्राइबर्स धीरे बढ़ रहे हैं। सब्सक्राइब कर दीजिए इसी बात पे। अब मैंने बोला है वन पॉइंट टू क्या ट्वेल्व मिलियन हो जाएंगे। <laughs> सो लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और जो पार्ट अच्छा लगा है वो कमेंट में बता दीजिए। ऑफ कोर्स मेरा वाला ही होगा। <laughs> Also don't forget to subscribe, वरना सपनों में आके डराऊंगी। <laughs>